दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पहले के वर मुक्स सानी मंत्रेपाद से बरखास्त बीजेपी की मांग पर सीम नितिस कुमार ने राजपाल को हटाने की भेजी सिफारिस जे अब 81 इनसान पार्टे के मुख्या मुख्य सानी को बोचाह उप चुनाव और यूपी चुनाव में बीजेपी से भीड़ना महांगा पड़ गया है बीजेपी साने से मंत्रेपाद से सिफादेनी के मांग कर रही थी लेकिन उन्होंने इससे इंकार कर दिया था उन्होंने कहा था कि मैं सन आप मलना हूँ उनके अधिकार के लिए लड़ाय लड़ता रहूंगा मेरी कोई गल्ती नहीं है अपने समाज के लिए आरक्चन है बिहार में नहीं मिला किसी के सामने जुकूंगा नहीं इस बयान के दुबाद ही उन पर यह करवाई की गई है बाड़ी कबर प्रचन गर्मी के बेच बिहार में बारिस का लाट 25 किलो मीटर के रप्तार से चलेगी हवाई 30 मार्च को हलकी बारिस दिलाएगी गर्मी से मिल पुर्भी हवा प्रभाव के कारण 31 मार्च को राज के पुर्वी आलागों में हलकी बारिस के साथ बोंदा बोंदी होगी बादलों की बीच हवा के तेज रपतार और बारिस के कारण तापमान में 2-3 ॡिगरी तक गिरावर दरज की जा सकती है इससे मौसम मार्च के अंति सुकेदार हवाओं का प्रभाव हो सकता है इससे धूल धक्कड का प्रभाव भी देखने को मिल सकता है अगली बड़ी ख़बर आज जारी हो सकता है BSEB विहार बोर्ड मेट्रिक का रिजल्ट जिया विहार विदाले परिचा समीती मेट्रिक वर्षिक परिचा के परिणाम सु बिहार बोर्ड के सुत्रों के नुसार टॉपर्स की कौपिया बोर्ड ओफिस में आना सुरू हो गई है और BSEB से सुगो से उनकी रीचेकिंग करा जा रही है मेरिट लिष्ट में टॉपर रहने वाले सभी बिरदातियों की सुची सिन्वार तक बोर्ड कार्याल में पहुँच चुकी है अब बोर्ड एक दो दिनों में टॉपर का इंटर्विव पूरा करके 28 समारिच को रिजल्ट जारी कर सकता है जा बिहार की बदहाले अब दूर होने वाले है खान एवं बुदत मंत्री जनक राम ने उमीद जताई है कि बिहार फिर खनेज संपता के बदलत देश का अगरनी राज बनेगा जमुई में सोना कैसे भंडार का पता चला है जा देश का 44% सोना मिलने के समावना है इसके अलावा अनकई जिलों में पुटास, लो, लिकेल, क्रोमियम और वॉकसाइड से पिर बहार में समरे दियाएगी खनन पट्टो के निलामे के पूर्व विस्त परियोजना परिवदन तयार करने के लिए CMPDI राची, IIT, ISM, धनवाद और EMCL नागपूर से प्रस्ता मांगा गया है मांत्री जनक राम ने सनिवार को विदान परिषद में खानवं बदत विबाग के बज़र पर सरकार के उत्तर के दोरान सदन में ये गोसना की है अगली बड़ी ख़बर बिहार में दो अपरेल से कलस स्तपना के साथ सुरू होगी नावरात्री जैर आज में इस साल चैत्र नावरात्री दो अपरेल से सुरू हो रही है धर्म सास्त्रों और पुरानों के अनुसार चैत्र नावरात्री का समय बहुत सुब होता है इस बार नवरात्र में भगतों को दर्सन देने वाले मा भागवती गोड़े पर सवार होके आएगी 10 अप्रेल को राव नौ में मनाई जाएगी और 11 अप्रेल दिने रहिवार को नवरात्री पूजन समाप्त होगा साथ है आपको बता दे कि उदायात दिको ध्यान में रखते वे इस साल कलस सपना का सुब समय दो अप्रेल को सुबचे बजे से 11 बज कर 28 मिनट तक रखा गया है वह कुछ जानकारों का माना है कि सुबह 6 बज कर 5 मिनट से 10 बजे तक कलस सपना का सर्वत्त मोरत है वैसे 11 बज कर 28 मिनट तक कलस सपना की जा सकेगी बाड़ी कबर बिहार में आज फिर से बढ़े डिजल और पेटोल के दाम 5 दिनों से लगाता और बढ़ रही है किमत जा पेटोल और डिजल की केमतों में बिर्दी का सिलसला जा रहे है तेल कमपनियों की तरब से कल फिर पेटोल और डिजल के दाम में बढ़ोतरी हुई है पेटोल के दाम 47-53 पैसे तक बढ़े है तो डिजल के दाम भी 53-53 पैसे तक बढ़े है अंतराश्टिय बाजार में कच्चे तिल के किमतों में इजापा का असर इसे माना जा रहा है कच्चे तिल के किमत 120.7 डॉलर पर पहुँच गई है बाड़े कबर राज में अगले दो दिन बैंक रहेंगे बंद बिहार में करीब 3000 बैंक साका रहेंगे बंद 20,000 करोड का कारोबार रहेंगे जिसके परिनाम स्वरूप लगवग 20,000 करोड का कारोबार प्रभावित होगा बैंक कर्मियों का कहना है कि केंदर सरकार के जन एवम स्रम बिरोधे नितियों के किलाब 12 सुत्री मांगो को लेकर 10 केंदर सरमिक संगटोनों एवम सिकडो स्वतंदर ट्रेड यूनियों के आवान पर देश भर के 20 करोड से ज़्यादा कामगार कर्मचारे एवम अधिकारे 28 एवम 29 मार्च को राष्ट व्यापी आम हर्ताल में भाग लेंगे अगली बड़ी कबर सिक्चा मंतरी का सदन में अलान बिहार के 3 लाग सिक्चकों को 31 मार्च तक 15% बड़ा वेतन मिल जाएगा जे अभियार में सिक्चकों के लिए बड़ी कुस्कबरी अभिहार विधान परिशत में सिक्चा मंतरी विजे चोधरी ने कहा कि प्रारंबिक से हाई स्कूल के 30,52,783 सिक्चकों का डाटा अपलोड हो चुका है इसमें 2,99,228 सिक्चकों का डिजिटल हस्ताक्चर के साथ ऑनलाइन वेतन परिचे जारी हो चुकी है और वेतन बुक्तान के करवाई की जा रही है 31 मार्च तक ऐसे सबी सिक्चक जिनका डाटा अनुमातित हो चुका है उन्हें 15% बेतन बिर्दी के साथ बेतन का बुक्तान हो जाएगा अगली बड़ी कबर फायर मेन की परिचा में बुलूतूत के साथ बकड़े गई महिला परिचातरी दो विक्चक भी लिये गए हिरासत में जिया अभिहार फायर सर्विस में फायर मेन के 238 सिपदों के लिए आयोजित लिखित परिचा कल संपन हो गई केंद्रे चैन परिसद सिपाई भरती दोरा आयोजित इस परिचा में कदाचार में लेपतेक महिला को पकड़ा गया है आपको बता दे कि कट्टिहार के सिताराम चमरिया डिग्री कॉलेज परिचा केंद्र पर महिला परिचातरी के पास बलोटूर डिवाइस वाला मॉवाइल भी बरामत किया गया है दो विक्चक को भी हिरासत में लेकर पोच्टाच की जा रही है वहीं केंद्रा दिक्चक से समन्द में स्बेश्टिकरन मंगा गया है अगली बड़ी कबर बक्तियार पूर में सेम नितीस पर हमला युवाइक ने मारा तपड आनन फानन में सुरक्चक कर्मियों ने लिया हिरासत में यह बड़ी कबर बक्तियार पूर से आ रही है यहां सेम नितीस कुमार पर एक वैक्तिया ने हमला कर दिया है आपको बता दी कि सियम नितिस कुमार बक्तियारपुर में मुर्ती का मैलापन करने गए थे इस दोरान मंज पर चड़कर एक उवग सियम नितिस के पीछे से एक तपड मार दिया वहीं इस कटना के बाद सियम की सुरक्चा में लगे सुरक्चा कर्मियों ने उवग को हिरासत म ले लिया है इसके बाद मौके पर अपरात अपरे मज़ गई है फिलाल इवक से पुच्टास की जा रही है अगली बड़ी खबर गर्मी में बेजली का बेले जमा नहीं करना पड़ेगा महांगा बेजली बिवाग का सकत कदम एक हजार सदिक के बगाईदारों की भी कड़ेगी बिजली जा गया में सावथ बिहार पावर डिस्ट्रिबिसन कंपनी ने गर्मी का पारा चड़ते एक नया फरमान ज़री कर दिया है एक हजार रुपे से अधिक 선물 बगया किसी उफो बॉगता के घर का है तो उसके घर की बिजली कार दी जाएगी उफो बॉगताओ के सुची तयार कर कारवाई की बात कही गई है सारी चेतर के काहर फ़ला का भयनता दीपक कुमार ने बताए कि गर्मी के बढ़ते प्रकोप और बिजली बेल जमा नहीं करने की टेडंसी को देखते वे बिजली विभाग ने सकत कदम उठाया है उन्होंने बताए कि गया सहरी चेत्रे में बहुत गया में सिर्फ 90 करोड रुपय बखाया चल रहा है मार्श 2022 में राज मुख्याले 32 करोड रुपय का लच दिया गया था अब तक महाज 18 करोड रुपय ही बसुल गये हैं एक से पचीस तक बाकया रहने के कारान अटातर सो चटीस भवगताओं की बिजली कार दी गई है जरुत मंदु को सितंबर तक मिलेगा मुप्त में रासन पी-एम गरीब कल्यान योजना को 6 मैंने और बढ़ाया गया जहां गरीब और जरुत मंदु को अब सितंबर 2022 तक रासन फिर मिलेगा प्रधान मंत्री गरीब कलान ने आने योजना को अब 6 मैने के लिए और बढ़ा दिया गिया है सरकार के इस फिसले से 80 करोड से अधिक लोगों को लाब मिलेगा प्यम मोदी ने इस बात की जानकारे ट्विटर के मैदम से दी है उन्होंने कहा कि भारत वर्स का सामर्द देश के एक एक नागरी की सक्ति में समाहित है इस सक्ति को और माजबूती देने के लिए प्रकार ने प्रधान मंत्री गरीब कलान ने योजना को 6 मैने और बढ़ा कर सितंबर 2022 तक जारे रखने कर निने लिया है देश के 80 करोड से अधेक लोग पहली के तरह इसका लाब उड़ा सकेंगे गौर तलब की परधान मंत्री गरीब कलान ने योजना के अंतिमती थी 31 मार्श 2022 थी इस योजना के एलान मार्श 2022 में हुआ था कोरोना काल में गरीबों के मदद पहुचाने और कोरोना महमारी से लोगों में हुए तनाव को कम करने के उद्धिस से इस योजना के सिरुवात की गई थी अगली बड़ी ख़बर 21 ने स्कूल देश बर में खुलेंगे रक्षा मंद्राला इसी बिहार को भी मिली मंजूरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहद क्वालिटी एजुकेशन और सिना में सामिल होने सहीद केरियर की बहतर आउसर चात्रों को अपलब्ट कराना इसका मकसद है बता दे कि यहर नए एक केस से सैनिक स्कूल में छटी कक्छा से पढ़ाई सुरू होगी बढ़ी के बर बिहार बासियों को सौगाद सभी रासन करदारी परिवारों को पांच लाग तक मिलेगा मुप्तिलाज जिया बिहार बिधान सभा ने आगामे वित्या वर्स के लिए स्वास्त विवाग के 161.34 करोड रुपे से अधिक की बजट अनुदान उधानिस से पारित कर दी बिधान सभा में स्वास्त मंत्रे मंगल पाड़ी ने बजट पर विच चर्चा का जबाब देती वे इत्वास्त मंत्रे मंगल पाड़ी ने विधान सभा में इसके खोसना करते हुए कहा कि राज के लोगों को मुखिमंद्रे निदिस कुमार ने या एक और बहुत बड़ा तुफा दिया है अपरेल में सुरू हो रहे बेतिया वर्ष दोजर बाइस तेज से यह सुविदा मिलने लगेगी आज के लिए आपका स्वाल बताए कि दवाओ के दाम बढ़ने से सबसे ज़्यादा असर किसको पढ़ने वाला है इसका जवाब आप हमें नेचे कॉमेंट करके जरूर बताए